नमस्कार में दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है शादी का सीजन जोरो शोरो से चल रहा है शादी से पहले लड़कियों को सबसे ज़्यादा इस बात की टेंशन होती है कि कहीं वो लहंगे में ज्यादा मोटी ना लगे इसके चक्कर में लड़किया शादी से पहले एक समय का खाना छोड़ देती है या हार्ड वर्काउट करने लगती है लेकिन इससे शरीर में सिर्फ कमजोरी आती है और चेहरे का ग्लो भी छिन जाता है आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसी स्पेशल डाइट जिससे वेडिंग डेट से हिसाब से फॉलू कर आप अपना मन चाहा फिगर पा सकती है शादी से 6 महीने पहले के डाइट प्लैन की बात करें तो आपको सुबह सबसे पहले आप ग्रीन टी के साथ 5-6 भीगे हुए बदाम ले इसके बाद ब्रेकफास्ट में वेजी ओट्स, इडली सांभर, एग वाइट, ओमलेट और संत्रे का फ्रेश जूश ले लंच में आप दाल वा सबजी के साथ रोटी या चावल खाएं डिनर में ग्रिल्ट वा रोस्टेट चिकन या सबजियां पोटेटो मैश, बेसन चिल्ला, मेथी की रोटी, दाल और सबजी खाएं इससे ना सिर्फ आपका वजन कम होगा बलकि कंट्रोल में भी रहेगा शादी से तीन महीने पहले के डाइट चाट की बात करें तो इसके लिए आपको मौर्निंग ब्रेकफास्ट में ग्रीन टी के साथ एक बादाम वा केला खाएं फिर ब्रेकफास्ट में फोल वीट, टोस्ट, एगवाइट, ओट्स, चिला, पोहॉरिडली सामभर जैसी चीजों का सेवन कर सकते हैं लेंच में दाल, सबजी, चावलवा, रोटी खाएं और डिनर में फ्राई सबजियां, ब्राउन राइस, दाल, सबजी और सैलेट को शामिल करें शादी से दस दिन पहले के डाइट चाट के प्लाइन करें, तो आपको सुबह ग्रीन टी के साथ ब्रेकफास्ट में फ्रूट्स को खाना है, इसके अलावा लेंच में आप डाल, रोटी या चावल खाएं, डिनर साड़े साथ बजे से पहले कर लें, आप बेगड चिकन वि क्योंकि इस से आखों के नीचे सूजन होती है, खुद को तनाव मुक्त और खुश रखें